नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पारा शिक्षक आज परियोजना कार्यालय का घेराव करेंगे। एकीकृत सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा के आह्वान पर बकाया मानदेय भुगतान सहित अन्य मांगों को लेकर सहायक अध्यापक पारा शिक्षक बुधवार को धुरवा स्थित Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद के कार्यालय का घेराव करेंगे। इनका मानदेय भुगतान जुलाई माह से ही लंबित है। मोर्चा ने वेतनमान वेतनमान के समतुल्य मानदेय पर निर्णय हेतु तय समझौते के अनुसार अविलंब बैठक बुलाने की मांग की है। साथ ही नियमावली में संशोधन करते हुए ईपीएफ की सुविधा से जोड़ने, मानदेय वृद्धि के लिए सी टेट को भी मान्यता करने, टेट विसंगति का समाधान करने तथा चार प्रतिशत मानदेय वृद्धि को शीघ्र लागू करने की मांग की है। Jharkhand में 26 सितंबर तक बारिश। Jharkhand में 26 सितंबर तक बारिश के आसार हैं। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार राज्य में कई स्थानों पर हल्के से मध्य दर्जे की बारिश की संभावना है। राजधानी रांची समेत Jharkhand के कई इलाकों में मंगलवार को बारिश होती रही। रांची में सुबह से ही बारिश हो रही है। दिन भर रुक रुक कर रिमझिम बारिश हो रही है। इससे मौसम का मिजाज बदल गया है। बता दें, मौसम विभाग के पूर्वानुमान में बताया गया है कि रांची, जामताड़ा, लातेहार, चतरा, देवघर, पूर्वी सिंहभूम, गुमला, सिमडेगा, पश्चिमी सिंहभूम, बोकारो, पलामू, रामगढ़, खूंटी, dumka, धनबाद, गढ़वा, गिरिडीह, हजारीबाग, Kodarma जिले के कुछ हिस्सों में मेघ गर्जन के साथ बारिश हो सकती है और इस दौरान वज्रपात की भी आशंका है। गिरिडीह में वज्रपात से 43 जानवरों की मौत। गिरिडीह प्रखंड के भेलवा घाटी के तिलकडीह पंचायत अंतर्गत जेरोडीह के जंगल में वज्रपात से 43 जानवरों की मौत हो गई। मृत मवेशियों का मंगलवार को पोस्टमार्टम कराया गया। पोस्टमार्टम की प्रक्रिया देर शाम चलती रही। घटना में तीन बच्चे भी हल्के रूप से झुलसे हैं, जिनका इलाज चल रहा है। ग्रामीण अपनी मवेशियों को चराने के लिए गांव के समीप जेरो जंगल स्थित पहाड़ी पर लेकर गए थे। सभी मवेशी एक साथ जत्था में चर रहा था कि अचानक वहां वज्रपात हुआ, जिससे एक साथ चर रहे 43 जानवरों की मौके पर ही मौत हो गई। क्षेत्र में वज्रपात से इतने जानवरों के साथ मरने वाले जानवरों की पहली घटना है। बता दें, इन जानवरों में 43 भेड़, 13 बकरियां और 6 गाय बैल शामिल हैं। आज पांच राज्यों के डीजीपी एक साथ बैठक करेंगे। अंतर्राज्यीय अपराधों पर अंकुश के लिए बुधवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पांच राज्यों के DGP eastern regional police coordinator की बैठक करेंगे। बिहार के डीजीपी ए के सिंघल की अध्यक्षता में सुबह ग्यारह बजे से शुरू होने वाली इस बैठक में बिहार के अलावा Jharkhand, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल व छत्तीसगढ़ के डीजीपी व अन्य अधिकारी शामिल होंगे। इस बैठक में साइबर अपराध, नक्सल विरोधी अभियान, मादक द्रव्य के व्यापार व गौ तस्करी रोकने सहित संगठित आपराधिक गिरोहों पर आपसी समन्वय से अभियान चलाने पर चर्चा होगी। सभी पांचों राज्य खुफिया सूचनाओं के आदान प्रदान को लेकर भी योजना बनाएंगे। बैठक में यह रणनीति बनेगी कि राज्यों की सीमा पर चलने वाले नक्सल विरोधी अभियान में सभी राज्य एक दूसरे का सहयोग लेंगे व सूचनाओं का आदान प्रदान कर अभियान को सफल बनाएंगे। इस बैठक में Jharkhand से डीजीपी के अलावा एडीजी अभियान, एडीजी मुख्यालय, आईजी अभियान, आईजी विशेष शाखा व आईजी सीआईडी भी शामिल होंगे। सीएम Hemant ने दो दिवसीय दौरे के क्रम में दो सौ तिरानवे लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों का किया वितरण। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपने दो दिवसीय दौरे के क्रम में साहेबगंज के बरहेट विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत बरहेट बाजार स्थित प्लस टू एसएसडी उच्च विद्यालय के मैदान में जनता दरबार सह योजनाओं का शिलान्यास व उद्घाटन एवं परिसंपत्तियों के वितरण कार्यक्रम में जनता को संबोधित किया और दो सौ तिरानवे लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों का वितरण किया। Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन ने साहेबगंज के बरहेट में आयोजित जनता दरबार सह परिसंपत्ति वितरण के कार्यक्रम में ग्रामीण विकास विभाग के तहत प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत दो लाभुकों को गृह प्रवेश कराया। वहीं बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर योजना अंतर्गत 133 लाभुकों को स्वीकृति पत्र दिया गया। आपूर्ति विभाग के तहत छियालीस लाभुकों के बीच ग्रीन राशन कार्ड का भी वितरण किया गया। श्रम विभाग के तहत सात लोगों को ई श्रम कार्ड वितरण किया गया। हजारीबाग में बच्चा चोर समझ महिला अफसर और उसके पति को पीटा। बच्चा चोर समझकर हजारीबाग जिला नियोजनालय पदाधिकारी ज्योत्सना दास व उसके पति विजय कुमार दास की ग्रामीणों ने जमकर पिटाई कर दी। जानकारी के अनुसार प्रखंड अंतर्गत लंगातू त्रिवेणी सैनिक कार्यालय हजारीबाग जिला नियोजनालय पदाधिकारी अपने पति के साथ कार में सवार होकर अपने साथ पहुंची थी। इस दौरान चतरा के नियोजन पदाधिकारी मन्नू कुमार मौजूद थे। वे सबसे पहले अपनी कार से कंपनी के गेट के अंदर प्रवेश कर गए। इस बीच पीछे आ रहे हजारीबाग जिला नियोजनालय पदाधिकारी को त्रिवेणी सैनिक के गेट के कुछ पहले ही ग्रामीणों ने बच्चा चोर समझकर रोक दिया, उनके साथ मारपीट शुरू कर दी। घटना के दौरान अधिकारी ने डर से कार की शीशा बंद कर दिया, जिससे ग्रामीण और उग्र हो गए। उसके बाद ग्रामीण पदाधिकारी और उनके पति से उलझ गए। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा, हमारा काम देख विपक्ष का माथा खराब। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंगलवार को साहेबगंज के एसएस हाई स्कूल बरहेट मैदान व गोड्डा बोआरीजोर के भालगोड्डा मैदान में लोगों को संबोधित किया। उन्होंने कहा, राज्य में सुखाड़ की स्थिति गंभीर है, धान की खेती नहीं हो पाई है, बावजूद लोग चिंता न करें, सरकार हर सुख दुख में आपके साथ है। पूर्व की सरकारों के पास लक्ष्य ही नहीं था, अब हम काम कर रहे हैं तो विपक्ष का माथा खराब है, पागलों की तरह हमला बोल रहा है।
JAC board tenth twelfth compartment परीक्षा का रिजल्ट जारी। जैक बोर्ड ने मैट्रिक इंटर संपूरक परीक्षा, मदरसा और माध्यमिक परीक्षा 2022 का रिजल्ट मंगलवार को जारी कर दिया है। मैट्रिक संपूरक परीक्षा में अड़तालीस फीसदी परीक्षार्थी सफल रहे। जैक अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो रिजल्ट जारी किए। इस परीक्षा में शामिल student JAC official website JAC result dot com के माध्यम से अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। जैक द्वारा जारी रिजल्ट के अनुसार मैट्रिक संपूरक परीक्षा में कुल अट्ठाईस सौ छियासठ परीक्षार्थी परीक्षा में शामिल हुए थे। इसमें से तेरह सौ छियासी परीक्षार्थी सफल रहे। राहुल गांधी ही बने कांग्रेस अध्यक्ष, Jharkhand में प्रस्ताव पास। राहुल गांधी इन दिनों भारत जोड़ो यात्रा पर है। यात्रा को भारी जन समर्थन भी मिल रहा है। इस बीच कांग्रेस के अंदर संगठनिक चुनाव की प्रक्रिया भी चल रही है। कई मौकों पर राहुल गांधी कांग्रेस अध्यक्ष पद की जिम्मेदारी लेने से इनकार कर चुके हैं। बावजूद इसके कांग्रेस के अंदर उन्हें मनाने का सिलसिला जारी है। संगठनिक चुनाव के बीच कई राज्यों से राहुल गांधी को अध्यक्ष पद स्वीकार करने को लेकर प्रस्ताव पारित हो चुका है। बता दें, राहुल गांधी को कांग्रेस का अध्यक्ष बनाने का प्रस्ताव पारित करने वाले राज्यों में अब Jharkhand का नाम भी जुड़ा है। Ranchi के मोराबादी में आयोजित कांग्रेस के प्रदेश प्रतिनिधि सम्मेलन में प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे ने इस प्रस्ताव को नेताओं के समक्ष रखा। सम्मेलन के समापन से ठीक पहले प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे ने मंच से इस प्रस्ताव को रखा है। गांधी जयंती पर सड़क सुरक्षा पेंटिंग प्रतियोगिता। गांधी जयंती 2 अक्टूबर के अवसर पर Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम में पेंटिंग प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। सड़क सुरक्षा को लेकर जागरूकता के लिए पेंटिंग प्रतियोगिता आयोजित की जा रही है। इच्छुक प्रतिभागी इसके लिए ईमेल आईडी road safety dot Chaibasa at the rate Gmail dot com पर पेंटिंग भेज सकते हैं। फैशन के स्वयं में सड़क सुरक्षा की अवहेलना करता युवा वर्ग या दैनिक गतिविधियों के बीच सड़क सुरक्षा पर पेंटिंग भेज सकते हैं। चयनित प्रतिभागियों को पुरस्कृत किया जाएगा। इंडियन सुपर लीग के मैच 11 अक्टूबर से टिकटों की बिक्री शुरू। जमशेदपुर के जेआरडी स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में 11 अक्टूबर से शुरू हो रहे इंडियन सुपर लीग के मैच के लिए टिकटों की ऑनलाइन बिक्री शुरू कर दी गई है। सीईओ मुकुल विनायक चौधरी ने पत्रकारों को बताया है कि जेआरडी में होने वाले मैच के टिकट फिलहाल ऑनलाइन बुक किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि पेटीएम इंस्टाइडर डॉट कॉम पर जाकर टिकटों का बुक किया जा सकता है। बॉक्स ऑफिस से टिकटों की बिक्री 2 अक्टूबर से शुरू होगी। इस बार टिकट का न्यूनतम मूल्य पचास रुपया व अधिकतम मूल्य तीन हजार रुपये है। खूंटी में ड्रैगन फ्रूट कैपिटल बनाने की तैयारी। Jharkhand के खूंटी जिले में पोषक तत्वों से भरपूर ड्रैगन फ्रूट की खेती की जा रही है। 12 एकड़ से अधिक भूमि पर ड्रैगन फ्रूट की खेती की गई है। भविष्य में और 15 एकड़ भूमि में खेती करने की योजना है। फिलहाल खूंटी जिले के तोरपा के तुरीगढ़ा, कर्रा के कांडी, पोढ़ा टोली, खूंटी के बेलांगी और गुटजोरा, मुरहू के हेठगोवा और इठे तथा अड़की प्रखंड के बीरबांकी में ड्रैगन फ्रूट की खेती की जा रही है। लगभग पाँच से छः क्विंटल ड्रैगन फ्रूट का उत्पादन हो चुका है। जिला प्रशासन द्वारा खूंटी को ड्रैगन फ्रूट कैपिटल बनाने का प्रयास किया जा रहा है। इसके लिए हर घर ड्रैगन फ्रूट अभियान चलाया जा रहा है। किडनी के इलाज के लिए लालू यादव जाएंगे सिंगापुर। राजद सुप्रीमो और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव के लिए अच्छी खबर सामने आई है। सीबीआई कोर्ट ने उनका पासपोर्ट लौटा दिया है। वह किडनी के इलाज के लिए अब सिंगापुर जाएंगे। पिछले कई दिनों से वह पासपोर्ट प्राप्त करने के लिए प्रयासरत थे। इधर सिंगापुर जाने से पहले वह Jharkhand के राजद प्रदेश अध्यक्ष का चयन भी स्वयं करेंगे। बता दें, चारा घोटाले के पांच मामलों में सजायाफ्ता राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद का पासपोर्ट उनके अधिवक्ता प्रभात कुमार ने सिंगापुर जाने के आदेश की प्रति अदालत से प्राप्त कर लिया है। किडनी रोग से ग्रस्त लालू प्रसाद बेहतर इलाज के लिए सिंगापुर जा रहे हैं। रामगढ़ में हथियार दिखाकर डेढ़ लाख की लूट। रामगढ़ जिले के गोला प्रखंड के बरलंगा थाना अंतर्गत डाकागढ़ा नामक जगह पर अपराधियों ने रिवॉल्वर का भय दिखाकर माइक्रो फाइनेंस कंपनी के एजेंट से मंगलवार की दोपहर एक लाख चालीस हजार रुपए की लूट लिया है। डाकागढ़ा Jharkhand बंगाल सीमावर्ती क्षेत्र है। बताया जाता है कि finance company Bharat finance limited के एजेंट नयामुद्दीन अंसारी बरलंगा क्षेत्र से लोन का पैसा वसूल कर गोला आ रहा था। इसी बीच चार नकाबपोश अपराधियों ने घटना को अंजाम दिया है। पीड़ित एजेंट के अनुसार रुपए लूटने के बाद अपराधी पड़ोसी राज्य पश्चिम बंगाल की तरफ भाग गए। Jharkhand के शिक्षा मंत्री पूर्व माओवादी कमांडर को झामुमो में कराया शामिल। भाकपा माओवादी के पूर्व सब जोनल कमांडर नागेश्वर महतो उर्फ नागो सभी मामलों से बरी होने के बाद मंगलवार को डुमरी आमरा में झामुमो की सदस्यता ग्रहण की। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो उसके घर पहुंचकर उसे पार्टी में शामिल कराया। मंत्री ने कहा है कि उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान लागू होते ही राज्य के युवाओं के लिए रोजगार के अवसर खुल जाएंगे। सरकार भी भटके हुए लोगों को मुख्य धारा में लाने के लिए प्रयासरत है। नागेश्वर महतो ने झामुमो में शामिल होकर मुख्य धारा में लौटने की इच्छा जाहिर की थी। पार्टी में उनका स्वागत है। कोयला कारोबारी से रंगदारी मामले में ढुलू महतो को नहीं मिली राहत। हार्डकोक व्यवसायी अरुण कुमार सिंह से रंगदारी मांगने के मामले में बागबाहरा के भाजपा विधायक ढुलू महतो को मंगलवार को अदालत से राहत नहीं मिली। धनबाद के जिला एवं सत्र न्यायाधीश अखिलेश कुमार की अदालत ने विधायक के अधिवक्ता एस एन मुखर्जी, राधेश्याम गोस्वामी एवं अपर लोक अभियोजक कुलदीप शर्मा की अदालत सुनने के बाद पुलिस से कांड दैनिक तलब की है। अदालत ने अग्रिम जमानत अर्जी पर सुनवाई के लिए 24 सितंबर 2022 की तारीख निर्धारित की है। कोयला कारोबारी अरुण सिंह ने 16 फरवरी 2022 को बागमारा विधायक ढुलू महतो समेत सात लोगों के विरुद्ध रंगदारी मांगने और जान से मारने की धमकी देने का आरोप लगाते हुए राजगंज थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई थी। इसके बाद गिरफ्तारी से बचने के लिए विधायक ने अदालत में अग्रिम जमानत की अर्जी लगाई है।
Jharkhand में सड़क की बाधाएं जल्द होगी दूर। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की समीक्षा के बाद पथ निर्माण विभाग के अंतर्गत एनएच की ग्यारह सड़कों का काम रफ्तार पकड़ेगा। वहीं दूसरी ओर केंद्र सरकार की एनएचएआई के माध्यम से बनाई जा रही चार और छह लेन के इकोनॉमी कॉरिडोर के काम में भी तेजी आएगी। इसमें जीटी रोड के अलावा विभिन्न राष्ट्रीय राजमार्ग शामिल हैं। इन सड़कों का काम पूरा होने से पूर्वी राज्यों के बीच आवागमन सुगम होगा, व्यापार को बढ़ावा मिलेगा, साथ ही खनिज की ढुलाई आसानी हो सकेगी। बिना नक्शा घर बनाने वालों के खिलाफ आरआरडीए करेगा कार्रवाई। Ranchi नगर निगम क्षेत्र से बाहर आरआरडीए क्षेत्र में बिना नक्शा मकान बनाने वालों के खिलाफ अब आरआरडीए कार्रवाई करेगा। दरअसल बीते कुछ सालों में आरआरडीए क्षेत्र में भवन निर्माण तेजी से बढ़ा है। ऐसे में बिना प्लानिंग के भवनों के निर्माण से भविष्य में यहाँ के लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। इसे लेकर आरआरडीए ने एक आम सूचना जारी की है, जिसमें सभी भवन निर्माताओं से नक्शा पास करवा कर निर्माण बनाने को कहा है। आरआरडीए ने यह भी कहा है कि बिना नक्शा के बने मकानों पर आरआरडीए द्वारा अवैध निर्माण का केस दर्ज किया जाएगा, साथ ही उनके खिलाफ विधि सम्मत कार्रवाई की जाएगी। दुर्गा पूजा में मंचलों पर नजर के लिए सादे लिबाज में रहेंगे पुलिसकर्मी। दुर्गा पूजा और आगामी पर्व त्योहार को लेकर मंगलवार को केंद्रीय शांति समिति की बैठक डीसी राहुल कुमार सिन्हा की अध्यक्षता में हुई। बैठक में एसएसपी किशोर कौशल ने कहा है कि सुरक्षा के मद्देनजर सभी पूजा पंडालों में सीसीटीवी लगाए और इसकी मॉनिटरिंग की व्यवस्था करें। उन्होंने बताया है कि दुर्गा पूजा पंडालों के आसपास मंचलों पर नजर रखने के लिए सादे लिबाज में पुलिसकर्मी तैनात रहेंगे। चतरा के शिक्षकों की नौकरी पर संकट, वेतन वसूलेगी सरकार। चतरा जिले के सात सौ तिरसठ सहायक अध्यापकों पर कार्रवाई की तलवार लटक रही है। उनके विरुद्ध मानदेय रिकवरी से लेकर प्राथमिकी तक की कार्रवाई हो सकती है। Jharkhand शिक्षा परियोजना कार्यालय में ऐसे सहायक अध्यापकों की संचिका तैयार की जा रही है। सारे साक्ष्यों के साथ उसे जिला प्रारंभिक शिक्षा समिति की बैठक में प्रस्तुत किया जाएगा। प्रारंभिक शिक्षा समिति का निर्णय के आलोक में कार्रवाई प्रारंभ होगी। इन अध्यापकों में कई प्रकार के दोष हैं। आधे से अधिक ऐसे हैं जिनका शैक्षणिक प्रमाण पत्र संबंधित बोर्ड एवं यूनिवर्सिटी से संबद्धता नहीं है। परिणाम स्वरूप उनके प्रमाण पत्रों का सत्यापन नहीं हो पा रहा। सौ से डेढ़ सौ शिक्षकों के प्रमाण पत्र फर्जी होने की अब तक पुष्टि हो चुकी है। Jharkhand में स्थानीय नीति को लेकर Jharkhand आंदोलनकारी का सुझाव। Jharkhand अलग राज्य गठन में अहम भूमिका निभाने वाले पूर्व विधायक सूर्य सिंह बेसरा ने कहा है कि आंध्र प्रदेश की तरह Jharkhand में स्थानीयता नीति लागू करने की जरूरत है। वहीं तमिलनाडु की तरह यहां आरक्षण नीति लागू होनी चाहिए। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सरकार द्वारा उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान लागू करने की घोषणा के बाद पक्ष विपक्ष की राजनीति तेज हो गई।
ऐसे में उन्होंने एक गैर सरकारी स्थानीयता नीति का प्रारूप तैयार किया है। इस पर सरकार को विचार करना चाहिए। पूर्व विधायक ने बताया है कि उनकी पहल पर वर्ष 2015 में स्थानीय नीति प्रारूप समिति बनी थी, जिसमें स्वर्गीय पद्मश्री डॉक्टर रामदयाल मुंडा शामिल थे। dumka के किशोरी के चरित्र पर उठा सवाल, vinay Dubey पर होगा मुकदमा। पेट्रोल डालकर जिंदा जला दी गई dumka की किशोरी के चरित्र पर दाग लगाने वाले मुंबई के यूट्यूबर vinay Dubey की मुश्किलें बढ़ने वाली है। किशोरी के परिवार को लेकर लगातार की जा रही टिप्पणी से नाराज स्वजन अब मानहानि मुकदमे की तैयारी कर रहे हैं। मंगलवार को घर के सदस्यों ने एक अधिवक्ता से इसके बारे में राय भी ली है। संभावना है कि बुधवार को केस दर्ज कराई जाएगी। किशोरी के पिता ने कहा है कि vinay Dubey अपने टीआरपी को बढ़ाने के लिए उनकी बेटी के चरित्र पर उंगली उठा रहे हैं, जो अब इस दुनिया में नहीं है। उन्होंने कहा है कि उनकी बेटी गर्भ से थी, जबकि रांची में पोस्टमार्टम के बाद इस तरह की बात सामने नहीं आई है। फिर वे उसके चरित्र पर सवालिया निशाना लगा रहे हैं। छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल के नेटबॉल स्पर्धा में मोनालिसा अंपायर। छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल के नेटबॉल स्पर्धा में गोड्डा की मोनालिसा और गुंजन झा का चयन अंपायर के रूप में किया गया है। यह प्रतियोगिता आगामी 26 सितंबर से 10 अक्टूबर तक गुजरात के छह शहरों में होनी है। इसका आयोजन भारतीय ओलंपिक संघ और भारत सरकार की ओर से संयुक्त रूप से किया जा रहा है। ओलंपिक में शामिल खेलों के लिए यह आयोजन महाकुंभ जैसा है, जिसमें विभिन्न स्पर्धाओं के चौदह हजार से भी अधिक खिलाड़ी हिस्सा लेंगे, जबकि प्रतियोगिता में तीस से अधिक खेल खेले जाएंगे। पोषण सखियों ने किया अस्थायी नियोजन की मांग। अस्थायी नियोजन की मांग को लेकर मंगलवार को गोल्फ ग्राउंड में एकीकृत पोषण सखी संघ की प्रदेश स्तरीय बैठक हुई। अध्यक्षता प्रदेश अध्यक्ष अंजनी कुमार ने की। इस दौरान आंगनबाड़ी केंद्र में पोषण सखियों को दोबारा बहाल करने और अस्थायी नियोजन देने की मांग जोरदार ढंग से उठाई गई। अंजनी कुमारी ने कहा है कि धनबाद सहित राज्य के छह जिलों में सरकार की ओर से आंगनबाड़ी केंद्रों में पोषण सखी की बहाली की गई थी। धनबाद में लगभग 2000 पोषण सखियों को बहाल करके आंगनबाड़ी केंद्रों में लगाया गया था, लेकिन पिछले एक वर्षों से सभी पोषण सखी को सेवा मुक्त कर दिया गया। मानदेय भुगतान की मांग और पुनः नियोजन को लेकर पोषण सखी लगातार आंदोलनरत है। इसके बावजूद अभी तक सरकार केवल आश्वासन दे रही है। Jharkhand में तेजी से पैर पसार रहा लंपी वायरस। देश के राजस्थान, गुजरात, पंजाब, उत्तर प्रदेश समेत दर्जन भर राज्यों में कोहराम मचा चुका लंपी वायरस अब Jharkhand में भी अपना पैर पसार रहा है। बीते एक सप्ताह में यहां लंपी स्किन डिजीज से संक्रमित कई पशुओं की मौत भी हो चुकी है, जिससे यहां के पशुपालक दहशत में हैं। Jharkhand के अतिरिक्त यह वायरस बिहार में भी फैल रहा है, पर संतोष की बात यह है कि वायरस का संक्रमण अभी इस राज्य में कम है। धन्यवाद। ऐसे में हमें आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि क्या आपके आसपास भी पशुओं में लंपी वायरस जैसे लक्षण दिख रहे हैं या नहीं। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.